Hello everyone, welcome back to this channel Padhaku Log. My name is CS Payal Popli and हम पढ़ रहे थे class 12th का Business Studies का NCERT book. इसमें हमने 8 चैप्टर्स ऑलरेडी फिनिश कर लिए हैं एंड इस पर्टिकुलर वीडियो से हम शुरुआत करने वाले हैं हमारे 9th chapter की, जो कि है financial management. I hope आप सभी ने प्रीवियस चैप्टर्स की वीडियोस देख ली होंगी, नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक लिखा हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके देख लीजिए। 12th class का Business Studies का पूरा सिलेबस मैं इस चैनल पे पढ़ाने वाली हूँ, सो कोशिश करिएगा कोई भी वीडियो स्किप ना हो। चलिए अब बात करते हैं कि आज इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं। सी चैप्टर का नाम है financial management, तो क्यों ना सबसे पहले यही समझ लिया जाए कि financial management होता क्या है। तो बस आज की वीडियो में हम जानेंगे मीनिंग ऑफ financial management और साथ ही साथ एक छोटू सी कॉन्सेप्ट है business finance के नाम से, उसे भी देख लेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले business finance का मतलब समझते हैं। भाई देखो, एक इंसान को अपनी लाइफ चलाने के लिए किस चीज की आवश्यकता होती है? ऑब्वियसली पैसे। पैसे के साथ एक इंसान अपनी लाइफ पीसफुली स्मूथली चला सकता है। ये एक ऐसा रिसोर्स है जिससे वो बाकी सारे रिसोर्सेज खरीद सकता है। जैसे इंसान की लाइफ को चलाने के लिए पैसा ज़रूरी होता है, बिल्कुल वैसे ही किसी भी बिजनेस को चलाने के लिए पैसे की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। और वो पैसा जिससे बिजनेस चलाया जाता है उसे हम बोलते हैं business finance. So business finance is nothing, वो पैसा जिससे बिजनेस रन किया जाता है, एक्सपैंड किया जाता है, डाइवर्सिफाई किया जाता है या फिर एस्टेब्लिश किया जाता है। अब यहाँ पे जो सेंटेंस मैंने बोला है उसका क्या मतलब है? उसका मतलब है कि पैसे की आवश्यकता सिर्फ आपको बिजनेस चलाने के लिए नहीं लगती है। पैसा आपको लगता है एस्टेब्लिशमेंट के टाइम पे भी, एक्सपेंशन के टाइम पे भी, मॉडर्नाइजेशन के टाइम पे भी, डाइवर्सिफिकेशन के टाइम पे भी। मतलब बिजनेस में कभी भी कोई भी इवेंट हो रही होगी, business finance की आवश्यकता तो पड़ेगी ही पड़ेगी। So it says money required for carrying out business activities is called business finance. Business की एक्टिविटीज को कैरी करने के लिए जिस पैसे की आवश्यकता होती है उसे हम बोलते हैं business finance. और business finance की आवश्यकता बिजनेस को एस्टेब्लिश करने में भी होती है, उसको रन करने में भी लगती है, मॉडर्नाइज करने में भी लगती है, एक्सपैंड और डाइवर्सिफाई करने में भी लगती है। It is required for buying a variety of assets which may be tangible like machinery, factories, buildings, offices, etc. or intangible such as trademarks, patents, technical expertise, etc. ये बोलते हैं कि पैसे की आवश्यकता ऐसे असेट्स खरीदने में भी लगती है जो कि टैंजिबल है, हमें दिखाई देते हैं, और ऐसे असेट्स खरीदने में भी लगती है जो कि इनटैंजिबल है, हमें दिखाई नहीं देते बट उनकी वैल्यू होती है। अगर आपको नहीं पता टैंजिबल और इंटैंजिबल का क्या मतलब होता है तो इसके रिगार्डिंग एक वीडियो ऑलरेडी बनी हुई है, उसका लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूंगी, प्रेस करिएगा और देख लीजिएगा अगर अभी तक नहीं देखी है तो।
Also finance is central to running the day to day operations of business. ना सिर्फ असेट्स खरीदने में बल्कि डे टू डे ऑपरेशंस को रन करने के लिए भी BUSINESS FINANCE की आवश्यकता होती है। डे टू डे एक्टिविटीज होती क्या क्या है? Buying material, paying bills, salaries, collecting cash from customers, etcetera etcetera etcetera. So basically fixed बोलो या वर्किंग बोलो, दोनों ही कैपिटल की रिक्वायरमेंट तो होगी ही होगी। अभी फिक्स्ड कैपिटल और वर्किंग कैपिटल क्या है इसका मतलब भी नहीं पता हो तो इसका भी लिंक आपको ऊपर ही मिल जाएगा, देख लीजिएगा। फिर ये बोलते हैं availability of adequate finance is thus very crucial for the survival and growth of business. भैया आपकी इंटेंशन है बिजनेस करने की, आप बिजनेस करना चाहते हैं, आप जानते भी हैं बिजनेस कैसे होता है, लेकिन अगर आपके पास फाइनेंस नहीं होगा ना तो आपकी गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी। बहुत सारे ऐसे क्रिएटिव लोग जो लाइफ में पता नहीं कितना बढ़िया और सक्सेसफुल बिजनेस एस्टेब्लिश कर सकते हैं, वो बस फाइनेंस के कारण ही आगे नहीं बढ़ पाते हैं। सो ये रिसोर्स बहुत ही अहम रोल प्ले करता है बिजनेस को बढ़ाने में, चलाने में, सब कुछ करने में। ठीक है, तो आई होप आपको BUSINESS FINANCE का मतलब समझ में आ गया यहाँ पे। Now let's move to financial management. भाई देखो, मैनेजमेंट वर्ड तो आपने पहले भी पढ़ा हुआ है, ये क्या होता है? मैनेजमेंट बेसिकली एक प्रोसेस होती है जिसमें प्लानिंग होती है, ऑर्गेनाइजिंग होती है, स्टाफिंग होती है, डायरेक्टिंग होती है, कंट्रोलिंग होती है। और इतने सारे स्टेप्स क्यों होते हैं? ताकि हम इफेक्टिवली और एफिशिएंटली हमारे गोल्स को अचीव कर सकें, राइट? ये तो अभी तक हमें रट चुका होगा। अब बात करते हैं financial management की, ये क्या होता है? तो भाई देखो, ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। फाइनेंस का मतलब तुम्हें पता चल चुका है, मैनेजमेंट का मतलब तुम्हें ऑलरेडी पता है, दोनों को साथ मिला दो, बन गया financial management. यस, जब हम फाइनेंस की मैनेजमेंट करते हैं, जब हम फाइनेंस में एक पूरी प्रोसेस इंसर्ट करते हैं ताकि हम इफेक्टिवली और एफिशिएंटली फाइनेंस को, पैसे को इस्तेमाल कर सकें या प्रोक्योर कर सकें, जो कि हमारा एंड गोल होता है, उसे हम बोलते हैं financial management. जैसे कि मैंने यहाँ पे बोला कि उसे प्रोक्योर कर सकें और यूज कर सकें, तो यहाँ से आप क्या समझे? यहाँ से आपको ये समझना था कि financial management के दो पहलू होते हैं, दो इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं इसमें। पहली होती है कि आपको फाइनेंस को प्रोक्योर करना है, आपको जुगाड़ लगानी है कहाँ से फाइनेंस आपको मिल सकता है, सोर्सेस के बारे में सोचना है, ऐसी जगहों के बारे में सोचना है जहां से आप फाइनेंस ला सकते हैं, प्रोक्योर कर सकते हैं। और दूसरा है यूजेज ऑफ फाइनेंस, मतलब फाइनेंस को इस्तेमाल करना, और better I should say optimally इस्तेमाल करना, मतलब ऐसे कि बिल्कुल निचोड़ लिया जाए, जितना उससे फ़ायदा उठाया जा सकता है उतना फ़ायदा उठा लिया जाए और बिल्कुल भी वेस्टेज ना हो।
सो, यहाँ पे कौन-कौन सी दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि हमें फाइनेंस को पहले तो जुगाड़ना है, मतलब प्रोक्योर करना है डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से, और उसके बाद उस फाइनेंस का इस तरीके से इस्तेमाल करना है कि लोग बोले वाह क्या इस्तेमाल किया है। आई मीन बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होने देना है। It says financial management is concerned with optimal procurement as well as usage of finance. Optimally procure करना और ऑप्टिमली यूज करना फाइनेंस को हमारा financial management बोला जाता है। For optimal procurement, different available sources of finance are identified and compared in terms of their cost and associated risk. Procure करने के लिए हमें एक टास्क करनी पड़ती है, वो क्या होती है कि हमें पहले जरिए देखने पड़ते हैं, सोर्सेज देखने पड़ते हैं, कहाँ कहाँ से हम फाइनेंस जुगाड़ कर सकते हैं और कहाँ से हमें फाइनेंस कितने कॉस्ट में पड़ रहा है। मतलब अगर हम लोन ले रहे हैं तो हमें कितना इंटरेस्ट बेयर करना पड़ रहा है, हम डिबेंचर्स इशू कर रहे हैं तो हमें कितना पैसा खर्च करना पड़ रहा है इंटरेस्ट के नाम पे, अगर हम पब्लिक डिपॉजिट्स इशू कर रहे हैं देन इन दैट सिनेरियो हमें कितना इंटरेस्ट देना पड़ रहा है लोगों को, and stuff like that. So basically हर एक सोर्स का अपना एक कॉस्ट होता है और उसके साथ कुछ एसोसिएटेड रिस्क होते हैं, हमें उन्हें स्टडी करना पड़ता है और फिर कंपैरिजन करके चूज करना पड़ता है हमारे लिए कौन से वाला सोर्स सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, और फिर हम उसे बोलते हैं कि हमने फाइनेंस को प्रोक्योर अच्छे से कर लिया है, ऑप्टिमली कर लिया है। फिर ये बोलते हैं similarly the finance so procured needs to be invested in a manner that the returns from the investment exceed the cost at which procurement has taken place. अब इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि इस्तेमाल कुछ इस तरीके से करना है कि जितना कॉस्ट आपको उस पर देना पड़ रहा है उससे ज़्यादा आपको रिटर्न उस पर मिले। सो बेसिकली अगर किसी इंसान ने दस रुपए कॉस्ट पे कोई फाइनेंस प्रोक्योर किया है तो उसे मिनिमम पंद्रह रुपए तो रिटर्न मिलना चाहिए, ताकि दस रुपए कॉस्ट भी निकल जाए और पाँच रुपए ऊपर से मुनाफा भी हो जाए। Then they say financial management aims at reducing the cost of funds procured, keeping the risk under control and achieving effective deployment of such funds. यहाँ पे फाइनली उन्होंने financial management के बारे में एक लाइन लिख दी है जो बोलते हैं कि financial management का मेन गोल होता है कि कॉस्ट ऑफ फंड्स को बिल्कुल कम रखना, किस दाम पे आपने प्रोक्योर किए थे फंड्स उसे बिल्कुल कम रखना, रिस्क को भी बिल्कुल कंट्रोल में रखना और ऐसे फंड्स की डिप्लॉयमेंट भी इस तरीके से हो ताकि वो मैक्सिमम रिटर्न्स आपको जनरेट करके दे सके। तो आया समझ? लेकिन अभी पिक्चर यहाँ ख़त्म नहीं होती है क्योंकि ये लास्ट सेंटेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस सेंटेंस में बोला गया है कि it also aims at ensuring Availability of enough funds whenever required as well as avoiding idle finance. तो अगर हिंदी में यहाँ एक सेंटेंस बोलूँ तो ये बोलते हैं कि financial management ये मेक श्योर करता है कि ज़रूरत के टाइम पे अगर आपको पैसे की आवश्यकता है तो आपकी जेब में उतने पैसे होने चाहिए जितने की आवश्यकता आपको है। लेकिन एट द सेम टाइम कभी भी ज़रूरत से ज़्यादा पैसा आपके पास नहीं होना चाहिए कि वो खाली पीली पड़ा हुआ है, कोई उसका इस्तेमाल नहीं हो रहा, आइडली बस रखा हुआ है। सो ना ज़रूरत से ज़्यादा होना चाहिए, ना ज़रूरत से कम होना चाहिए, बिल्कुल अप्रोप्रिएट जितना पैसा चाहिए उतना आपके पास हो, वो भी उसी टाइम पे जब आपको आवश्यकता है उस चीज़ की। नॉट लाइक कि आज मुझे चाहिए लेकिन कल मेरे पास आ रहा है या परसों मेरे पास आ रहा है, नो। सो ज़रूरत के टाइम पे वन थिंग, जितना अमाउंट हमें चाहिए उतना, ये दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आइडियली कभी फंड्स नहीं पड़े होने चाहिए आपके पास। सो ये था हमारा business finance and financial management. I hope ये दोनों ही कॉन्सेप्ट्स आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गई हैं। अगर कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक का बटन दबा दीजिए, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। मेक श्योर करना कि 12th क्लास का प्लेलिस्ट जो बना हुआ है Business Studies का वो पूरा का पूरा आप देखें, कोई भी वीडियो स्किप नहीं हो। 12th क्लास के अगर नोट्स चाहिए तो इसके लिए आप व्हाट्सएप पे इंक्वायरी कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है। नोट्स पेड रहने वाले हैं, पहले बता दूं। That's it. Thank you so much for watching this video.